आप देख रहे हैं Alpha Defense. Alpha Defense Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Social Media पर, Facebook, Twitter, Instagram और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defense इंग्लिश पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Su थर्टी MKI के बारे में, जो कि रशियन Su थर्टी का इंडियन वर्जन है, और साथ ही बात करेंगे Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की, जो रशिया और इंडिया ने साथ में मिलकर बनाया है। ये दोनों ही प्लेटफॉर्म भारतीय सेना के सबसे घातक और रिलायबल प्लेटफॉर्म्स हैं। पिछले कुछ समय से भारतीय सेना और डीआरडीओ इन दोनों प्लेटफॉर्म को इंटीग्रेट करके और भी घातक प्लेटफॉर्म बनाने की कोशिश कर रही है। अपनी इस कोशिश में भारतीय सेना सफल हुई है। हाल ही में एक टेस्ट के दौरान Su थर्टी MKI से Brahmos supersonic cruise missile launch की गई और ये टेस्ट सफल रहा। इस सफल टेस्ट के बाद में Su थर्टी MKI और Brahmos supersonic cruise missile integrate हो चुके हैं और ये कॉम्बो ऑपरेशनल हो गया है। और आने वाले समय में स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड को बयालीस ऐसे Su थर्टी MKI मिलेंगे जो Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को हवा से दाग सकें। Su थर्टी MKI भारतीय वायुसेना की रीढ़ की हड्डी है। भारतीय वायुसेना के पास करीब दो सौ बहत्तर Su थर्टी MKI हैं। ये fighter jet twin engine multi role all weather air dominance fighter jet है। इस फाइटर जेट की रेंज है 3000 किलोमीटर और इस रेंज को बढ़ाया जा सकता है एयर टू एयर रिफ्यूलिंग की मदद से। ये फाइटर जेट बड़ी रिफ्यूलिंग भी कर सकता है, यानी कि एक फाइटर जेट से दूसरे फाइटर जेट में उड़ान के दौरान ईंधन ट्रांसफर किया जा सकता है। वहीं दूसरी ओर Brahmos भारतीय सेना की सबसे रिलायबल मिसाइल है। इस मिसाइल की एक्यूरेसी का जवाब नहीं। फिलहाल इस मिसाइल की रेंज 290 किलोमीटर है, क्योंकि पहले भारत MTCR का मेंबर नहीं था। MTCR का मतलब है मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम। ये संस्था कोशिश करती है कि न्यूक्लियर हथियार एक देश दूसरे देश को ना दे, लेकिन MTCR का मेंबर बनने के बाद में अब भारत इस मिसाइल की रेंज बढ़ा सकता है और इस पर काम चल रहा है। आने वाले समय में लॉन्ग रेंज Brahmos देखने को मिलेंगी। Su थर्टी MKI और Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का कॉम्बिनेशन एक काफी खतरनाक कॉम्बिनेशन है। इनफैक्ट ये कॉम्बिनेशन इतना ज्यादा डेडली है कि इसका स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस इसके टैक्टिकल इंपॉर्टेंस से ज्यादा है। इस कॉम्बिनेशन के आ जाने के बाद जो deterrence effect specially western border पर होगा, उसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता। आइए समझते हैं इसको एक मैप के माध्यम से। जैसा कि बताया गया है, Su थर्टी MKI की रेंज 3000 किलोमीटर है और ऐसे में इसकी कॉम्बैट रेडियस 1000 किलोमीटर से ज्यादा की होगी, यानी कि ये फाइटर जेट भारत के वेस्टर्न बॉर्डर पर किसी भी एयरबेस से उड़ के बॉर्डर तक बड़ी ही आसानी से जा सकता है। इनफैक्ट ये फाइटर जेट पाकिस्तान के अंदर भी जा सकता है, लेकिन Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल होने के कारण इसको बॉर्डर क्रॉस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये यहीं से, यानी कि भारत के अंदर से ही स्टैंड ऑफ वेपन, यानी कि लंबी दूरी वाली air to ground missile Brahmos चला सकेगा और इसके निशाने से पाकिस्तान में कोई भी टेररिस्ट कैंप या लॉन्च पैड नहीं बच पाएगा। Su थर्टी MKI में काफी चेंजेस किए गए हैं ताकि ये fighter jet Brahmos supersonic cruise missile ले जा सके। इसके साथ ही Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के एयर लॉन्च वर्जन यानी कि Brahmos ए में भी काफी चेंजेस किए गए हैं ताकि इसको Su थर्टी MKI पर इंटीग्रेट किया जा सके। Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल एक भारी मिसाइल है और इसीलिए Su थर्टी MKI के हार्ड पॉइंट्स को चेंज किया गया है, उनको और भी ज्यादा रीएनफोर्स किया गया है ताकि ये हैवी मिसाइल को Su थर्टी MKI उठा सके। वहीं दूसरी ओर मिसाइल को हल्का करने के लिए Brahmos ए से बूस्टर हटा दिए गए हैं। चूंकि ये मिसाइल एयर लॉन्च्ड है, इस मिसाइल को बूस्टर की जरूरत नहीं है, इसीलिए ये मिसाइल ज्यादा बड़ा वॉरहेड ले जाने में सक्षम है और साथ ही इसके फिन्स में बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। ये चेंजेस इसलिए किए गए हैं कि लॉन्च के दौरान Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल अपना बैलेंस ना खोए। अभी की Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की रेंज 290 किलोमीटर है। जैसा कि वीडियो में पहले बताया गया है कि पहले भारत MTCR का मेंबर नहीं था, इसीलिए भारत 300 किलोमीटर से ज्यादा की रेंज वाली मिसाइल नहीं खरीद सकता था और इसीलिए Brahmos की रेंज 290 किलोमीटर ही रखी गई थी। ये मिसाइल 2.8 माक की स्पीड से चलने में सक्षम है, यानी कि ध्वनि की स्पीड से 2.8 टाइम्स। वहीं दूसरी ओर Brahmos एयर की टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है और माना जा रहा है ये एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल 400 से 500 किलोमीटर की दूरी आसानी से तय कर सकेगी। इस मिसाइल की स्पीड भी 2.8 माक है। आने वाले समय में Brahmos 2 का निर्माण किया जाएगा। ये मिसाइल हाइपरसोनिक मिसाइल होगी, यानी कि इसकी स्पीड ध्वनि से 5 से 7 गुना तेज होगी। आने वाले समय में जब ये मिसाइल ऑपरेशनल हो जाएगी, ये सब कॉन्टिनेंट के सारे समीकरण बदल के रख देगी। इस मिसाइल की रेंज होगी 450 से 500 kilometre. Brahmos supersonic cruise missile Russia की P-800 onyx पर बेस्ड है। ये मिसाइल रशिया ने 2002 में अपनी सेना में इंडक्ट की थी। उसके बाद से कई सारे टेक्नोलॉजी चेंज आ चुके हैं और ये सारे टेक्नोलॉजी चेंज Brahmos ER में देखने मिलेंगे। माना जा रहा है Brahmos ER की रेंज 600 से 1000 किलोमीटर तक की होगी। आने वाले समय में भारतीय वायुसेना को पूरे 36 रफाल फ्रांस से मिल जाएंगे। भारतीय वायुसेना के रफाल पैकेज में मीटियोर के साथ साथ Scalp subsonic long range air launch cruise missile होगी। ये क्रूज मिसाइल स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस है और इसीलिए ये भारतीय वायुसेना के लिए गेम चेंजर होगी। लेकिन ये मिसाइल सबसोनिक है और इसकी रेंज 560 किलोमीटर की ही है। साथ ही स्काल्प सबसोनिक क्रूज मिसाइल एक बहुत ज्यादा कॉस्टली क्रूज मिसाइल है और इसीलिए भारत की तरफ से कोशिश की जाएगी कि रफाल के साथ Brahmos को भी इंटीग्रेट किया जा सके।
देश में निर्मित light combat aircraft Tejas Brahmos supersonic cruise missile को ले जाने में सक्षम नहीं है। Tejas के हिसाब से Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का वेट काफी ज्यादा है। Tejas की वेट कैरिंग कैपेसिटी नहीं बढ़ाई जा सकती, लेकिन Brahmos का वेट तो रिड्यूस किया जा सकता है। Brahmos aerospace Brahmos supersonic cruise missile के एक वेरिएंट पे काम कर रही है। इस वेरिएंट को कहा जाएगा Brahmos NG और 2021 तक ये अपनी पहली उड़ान भर लेगी। वजन में कम होने के कारण लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट Tejas का मार्क टू संस्करण ऐसी दो मिसाइल ले जाने में सक्षम होगा। इन दो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की मदद से Tejas की मारक क्षमता कई गुना बढ़ जाएगी। जहां देश में निर्मित light combat aircraft Tejas Brahmos लगने के बाद बहुत ज्यादा डेडली हो जाएगा, वहीं असली पंच आएगा जब Brahmos NG सुपर सुखोई के साथ इंटीग्रेट की जाएगी। कम वजन का होने के कारण Su थर्टी MKI एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि चार भी नहीं, पांच Brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ले जाने में सक्षम होगा। और ऐसे पैकेज के साथ ये फाइटर जेट किसी भी दुश्मन खेमे में खलबली मचाने की शक्ति रखता है।
आपको क्या लगता है, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, और अगर नहीं भी पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defense. धन्यवाद, जय हिंद।